नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक SUCCULENT ARRANGEMENT कैसे तैयार करें। पिछले वीडियो में हमने तीन चीजों के बारे में बताया था और आज के वीडियो में हम उन्हें लागू करेंगे। तो सबसे पहले हम एक शैलो और चौड़ा गमला लेंगे, मतलब हमें सक्यूलेंट्स के लिए बहुत गहरे गमले की आवश्यकता नहीं है। इस तरह के गमलों में सक्यूलेंट्स सुंदर लगते हैं। सुनिश्चित करें गमले में एक ड्रेन होल हो। हम उसी मिट्टी का उपयोग करेंगे जो हमने इस चैनल पर पहले वीडियो में प्रचारित किया था। अब यदि आप चाहते हैं सिरेमिक के गमले का भी उपयोग कर सकते हैं, लेकिन मुझे मिट्टी के गमले पसंद हैं। मिट्टी या कंक्रीट के गमले सक्यूलेंट्स के लिए भी सर्वोत्तम हैं, क्योंकि ये गमले मिट्टी से अतिरिक्त नमी खींच सकते हैं और मिट्टी को तेजी से सूखने में मदद कर सकते हैं। तो पहले मिट्टी भर देते हैं और अब सक्यूलेंट्स को पोजिशनिंग करेंगे। अब अधिक मिट्टी न डालें, पहले सक्यूलेंट्स को रखें और देखें कि यह ठीक लगता है या नहीं। यहाँ मैं ARRANGEMENT के लिए एचेवेरिया अगावॉइडिस और एक ग्रेप्टोवेरिया मरपाइन का उपयोग कर रहा हूँ। इन सभी सक्यूलेंट्स की पानी और सनलाइट के मामले में समान आवश्यकताएं हैं। मुझे डॉर्मेंसी और नॉन डॉर्मेंसी के बारे में कोई समस्या नहीं है, जैसा कि मैंने पहले कहा था। तो चलिए मैं उन्हें स्थापित करने का प्रयास करता हूं। एक बार जब आपको लगे कि सक्यूलेंट्स की प्लेसमेंट अच्छा है तो उसके ऊपर अधिक मिट्टी डालें। बस इतना ही। अब बहुत महत्वपूर्ण बात, अब कृपया टॉप ड्रेसिंग न करें जैसा कि कई लोग करते हैं। जैसा कि मैंने पहले कहा है कि टॉप ड्रेसिंग नीचे की मिट्टी में नमी को ट्रैप कर देगी। यदि आप सजावट करना चाहते हैं, फिर एक या दो पत्थर रखें और बाकी मिट्टी की ऊपरी परत को खुला रहने दें। बस इतना ही। इसे सिंपल रखें और इसे बहुत क्राउडेड न बनाएं। अन्य प्रकार के पौधों को न मिलाएं, यह केवल सक्यूलेंट्स होना चाहिए। सुनिश्चित करें कि हवा के संचार के लिए बीच में कुछ जगह हो। इसके अलावा बीच में कुछ जगह रखने से सक्यूलेंट्स को ओपन अप होने में मदद मिलेगी, क्योंकि हमने जिस प्रकार के सक्यूलेंट्स का उपयोग किया है वे ऐसे सक्यूलेंट्स हैं जो हॉरिजॉन्टल रूप से बढ़ते हैं और ARRANGEMENT में सक्यूलेंट्स कंजेस्टेड महसूस नहीं करेंगे। सक्यूलेंट्स के बीच में स्पेस रखने का एक और फायदा यह है कि इससे आपके लिए सूखी पत्तियों को निकालने जैसे मेंटेनेंस करना आसान हो जाएगा और इससे आपको दृश्य जांच में भी मदद मिलेगी, मतलब कि किसी भी कीट या फंगस की जांच करना। एक और महत्वपूर्ण बात, ARRANGEMENT में तुरंत पानी न डालें, पांच से छह दिनों तक प्रतीक्षा करें। तो आज के लिए बस इतना ही। हमारे अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे जांचें कि मिट्टी पूरी तरह से सूखी है या नहीं। तो दोस्तों, मुझे आशा है कि यह वीडियो मददगार था। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन दबाएं और सब्सक्राइब करना न भूलें। तब तक मैं आपकी अनुमति चाहता हूं।
अगले वीडियो में मिलते हैं। अपना ख्याल रखें और आपके समय के लिए धन्यवाद।